Hello everyone, welcome back to our channel Preeti's lifestyle. कैसे हो फ्रेंड्स आप सब लोग? आशा करती हूँ कि आप सब मज़े में होंगे। तो फ्रेंड्स, आज मैं नाश्ते में डोसे बना रही थी और उसके साथ बॉम्बे चटनी बना रही थी, तो मैंने सोचा कि ये वीडियो आप सबसे शेयर करूँ। बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं ना जिनको ये चटनी के बारे में नहीं पता होता है। हम लोग बार बार मूंगफली की चटनी और कोकोनट की चटनी, सांभर वगैरह तो खाते ही रहते हैं डोसों के साथ, पर इस तरह से आप इस बार इस बेसन से बनने वाली इस बॉम्बे चटनी को ट्राई करिए। तो चलिए फ्रेंड्स बनाते हैं। सबसे पहले तो हमें फ्लेम को कर लेना है ऑन और उस पर एक कढ़ाई को हम चढ़ा लेंगे। ये बहुत आसान रेसिपी है फ्रेंड्स, कोई भी बहुत आसानी से बना सकते हैं। इसके लिए बस हमें बेसन की ज़रूरत पड़ती है और प्याज, धनिया, करी पत्ता, राई जीरा, हरी मिर्च की ज़रूरत पड़ती है। तो मैंने यहाँ पर कढ़ाई में टू टेबलस्पून ऑयल ले लिया है। ऑयल के गर्म होने तक हमें वेट करना है। तो जैसे ही ऑयल हमारा गर्म होता है, हम इसमें डालेंगे राई जीरा। हाँ, ये टैम्परिंग के लिए बहुत ही अच्छा होता है ना फ्रेंड्स, इसके बिना तो कोई भी करी, कोई भी चटनी अधूरी ही रहती है। राई ज़ीरा डालना बहुत ज़रूर होता है। तो यहाँ देखिए हमारा तेल गर्म हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे राई जीरा, जो मैं दो मिलाकर रख लेती हूँ एक डिब्बे में। तो राई जीरा को हमने डाल लिया है। तो फ्रेंड्स, मेरे वीडियोस आपको कैसे लगते हैं आप मुझे कमेंट में शेयर करना। मैं बहुत दिनों से देख रही हूँ देख रही हूँ कि आपके कुछ कमेंट्स आ ही नहीं रहे हैं वीडियोस पर। तो फ्रेंड्स कमेंट ज़रूर करना, उन कमेंट्स को पढ़कर मुझे ना बहुत ही मोटिवेशन मिलता है अगले वीडियोस बनाने के लिए। तो फ्रेंड्स ज़रूर कमेंट करना कि वीडियो कैसे लगी। तो देखिए राई जीरा हमारे यहाँ पर फ्राई हो गए हैं। अब हम इसमें डालेंगे करी पत्ता। करी पत्ता से ना एकदम बहुत बढ़िया सा टेस्ट आता है चटनी में। इन करी पत्ते को डाल लेने के बाद अब हम इसमें डालेंगे प्याज, जो मैंने कट करके ऑलरेडी रख लिया है। तो मैं यहाँ पे इंग्रेडिएंट्स पहले नहीं बता रही हूँ, डायरेक्टली बनाने का वीडियो शेयर कर रही हूँ, ताकि वीडियो बहुत ही लंबा हो जाता है ना, तो इसलिए मैं यहाँ पे डायरेक्टली आपको कुकिंग वीडियो शेयर कर रही हूँ। तो देखिए मैंने यहाँ पर प्याज और हरी मिर्च जो मैंने टुकड़ों में काट के पहले से ही तैयार कर लिया था, उसको हम डाल लेंगे और अच्छे से शैलो फ्राई इसको कर लेंगे। इन प्याज हरी मिर्च को फ्राई कर लेने के बाद हरी मिर्च आप आपके स्वाद अनुसार ले लीजिए। यहाँ पर मैंने आठ से दस हरी मिर्च लिए हुए हैं, सारे परिवार के लिए बन रही है चटनी, समझो कि छः सात आदमी के लिए। आप आपके स्वाद अनुसार तीखा ज़्यादा या कम ले सकते हैं। तो देखिए हमारे प्याज और हरी मिर्च यहाँ पे फ्राई हो गए। अब हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच हल्दी। बहुत ज़्यादा नहीं डालना है हल्दी, क्योंकि बेसन ऑलरेडी येलो कलर में ही होता है। थोड़ी सी हल्दी हम इसमें डाल लेंगे।
तो हल्दी को भी तेल में अच्छे से फ्राई कर लेंगे। अब हम इसमें जिंजर गार्लिक पेस्ट यानी अदरक और लहसुन वाला पेस्ट जो मैंने दोनों को एक साथ मिलाकर पेस्ट बनाकर रख लिया हुआ है। मैं हमेशा से दोनों का पेस्ट बनाकर रख लेती हूँ किसी भी करी में डाल लेने के लिए। तो उस पेस्ट को मैंने यहाँ पे एक टेबलस्पून भर के ले लिया और इसी तेल में फ्राई कर लिया है फ्रेंड्स। इससे ना बहुत अच्छा फ्लेवर आता है लहसुन का, अदरक का। अगर हम इसे कट कर कर डायरेक्टली डालेंगे तो बच्चे खाने में पसंद नहीं करते। तो मैंने पेस्ट डाल दिया है। तो देखिए अब मैंने यहाँ पर आधी कटोरी बेसन ले लिया है। इस बेसन में हमें पानी डालकर इसका अच्छा सा एक पतला घोल तैयार कर लेना है फ्रेंड्स। देखिए जैसे आप वीडियो में देख सकते हैं, इसे अच्छे से आप घोल लीजिए, चाहे हाथों की मदद से या चाहे विस्कर से, पर इसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं होने चाहिए। अगर लम्स होंगे तो चटनी अच्छी नहीं बनेगी। ये बिल्कुल स्मूथ ऐसा लिक्विड फॉर्म में होना चाहिए। इसे अच्छे से घोल लेंगे। अगर डायरेक्टली हम बेसन डालेंगे कढ़ाई में, अगर वापस पानी डालेंगे तो उतनी अच्छी नहीं बनती है। तो पहले हम इसका घोल तैयार कर लेंगे। नॉर्मल इसमें पानी डालकर पतला सा घोल इसका बना लेंगे। इसका घोल बनने के बाद हम इस घोल को डायरेक्टली कढ़ाई में डाल लेंगे। आप आगे वीडियो में देख सकते हैं। ये बहुत जल्दी बनने वाली रेसिपी है फ्रेंड्स, बिल्कुल 10-15 मिनट में बन जाती है। देखिए अब इस घोल को मैं यहाँ पर कढ़ाई में डाल ली। अब इसे अच्छे से मिला लेंगे। ये ना जैसे ही पकता जाएगा ये गाढ़ा होता जाएगा बेसन का घोल। आप इसमें नमक डाल लीजिए आपके स्वाद अनुसार। देखिए मैं यहाँ पर अभी नमक डाल रही हूँ। dosa बैटर में भी थोड़ा नमक ऑलरेडी होता है, तो आप देखकर आपके स्वाद अनुसार नमक डाल लीजिए। तो नमक डाल लेने के बाद अच्छे से सभी चीज़ों को मिला लेंगे। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स कलर कितना बढ़िया आया है इसका। अब हम इसे ढककर पका लेंगे करीब 10 मिनट तक। फ्रेंड्स हमारे 10 मिनट हो चुके हैं। यहाँ पर बेसन हमारा बॉम्बे चटनी बनकर तैयार हो गया है। तो मैं इसको साइड में रख देती हूँ। हमें सिमर पर इसे एक पाँच मिनट और पका लेना है। तो अब मैं यहाँ पर इसको साइड में छोटे वाले बर्नर पर रख दिया है। अब मैं यहाँ पर बैटर लेके dosa बना रही हूँ।
ये डोसे के साथ बहुत ही अच्छा जाएगा फ्रेंड्स, कॉम्बिनेशन बहुत ही बढ़िया होता है। चटनी अगर खाने में आपको बोर लग रही हो तो इस तरह से कभी-कभी ट्राई कर सकते हो। ये चपाती, roti या फुलकों के साथ भी बहुत अच्छा जाएगा ये बॉम्बे चटनी, जो सिर्फ बेसन से बनती है और कुछ नहीं। आप चाहे तो इसमें टमाटर भी डाल सकते हैं, पर यहाँ पर मैं टमाटर नहीं डाल रही हूँ। बस मैंने इन सिंपल से चीज़ों से इस चटनी को तैयार किया है। आप भी ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट में बताना कि आपने ट्राई किया है कि नहीं। तो देखिए मैंने इस तरह से dosa बना लिया है। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पर मेरा ब्रेकफास्ट एकदम बनकर तैयार हो गया है, बॉम्बे चटनी विथ dosa. तो आप में से किन किन को पसंद है dosa मुझे कमेंट में बताना। तो फ्रेंड्स मेरे वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट करिए कि आपको वीडियो कैसा लगा, आपने रेसिपी ट्राई की है क्या नहीं, या फिर और कुछ रेसिपी आपको चाहिए। Friends thanks for watching, thank you, bye bye.